Hinkhoj Dictionary के यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं phrasal verbs के बारे में। इससे पहले भी मैं आज के वीडियो में भी मैंने कई बार आपको phrasal verbs के बारे में बताया है। ऐसे phrasal verbs जो हम अक्सर अपने daily day to day life में यूज़ करते हैं। कैसे यूज़ करते हैं, क्या है phrasal verbs? मैंने जब लास्ट वीडियो अपना बनाया था, अपलोड किया था, जिसमें मैंने आपको phrasal verbs with go and put बताए थे, गो और पुट से स्टार्ट होने वाले phrasal verbs. तो कुछ यूज़र्स ने मुझसे पूछा कि आपने ये नहीं बताया कि phrasal verbs होते क्या हैं। तो आज क्या वीडियो मैं शुरू करूँ उससे पहले मैं आपको बताती हूँ कि phrasal verbs होते क्या हैं। For example, I am looking forward to my Diwali vacation, या she looked after her children, या फिर I am looking for a house. तीन एग्जाम्पल्स मैंने दिया है, looking forward, look forward, looking for. तो यहाँ पे एक चीज़ तो कॉमन है, लुक, जो कि एक वर्ब है। एक एग्जाम्पल इसी में से ही हम उठाते हैं look after का। Look after, look क्या है? वर्ब, जिसका मीनिंग हुआ देखना। आफ्टर क्या है? एडवर्ब, जिसका मीनिंग हुआ पीछे। एडजेक्टिव की तरह भी आप उसका यूज कर सकते हैं, एडजेक्टिव। आफ्टर एडजेक्टिव हुआ, मीनिंग हुआ पीछे। तो ये दो अलग-अलग वर्ड हैं, एक वर्ब है, एक एडजेक्टिव है। पर जब हम इन दोनों को मिला देते हैं, look after, इन दोनों का एक साथ यूज करते हैं, तो इसका मीनिंग देख, पीछे देखना नहीं हुआ, इसका मीनिंग हुआ देखभाल करना, और ये एक phrasal verb बन गया। Look after एक phrasal verb बन गया। तो अगर किसी वर्ब के साथ एडजेक्टिव, एडवर्ब या कोई अन्य वर्ब ऐड किया जाए तो उस वर्ड का मीनिंग बदल जाता है, वर्ब का मीनिंग बदल जाता है, उसे ही हम कहते हैं phrasal verb. अब लुक का मैंने example क्यों लिया? क्योंकि आज के वीडियो में हम लुक से रिलेटेड phrasal verb सीखने जा रहे हैं। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। आज का पहला phrasal verb है look after, जिसका मीनिंग होता है टेक केयर ऑफ, यानी देखभाल करना। Example, my mom looks after the children when we go out. जब हम बाहर जाते हैं तो मेरी माँ बच्चों की देखरेख करती हैं। तो look after देखरेख करना। Next, look around, to visit a place and look at the things in it. या आप ये भी बोल सकते हैं टू विजिट अ प्लेस, किसी जगह पर घूमना, परीक्षण करना, देखना। She spent the afternoon looking around the town. उसने दोपहर शहर में चारों ओर देखने में बिताई, कि वो गई और शहर में घूमने में बिताई। लुक अराउंड घूमना, विजिट अ प्लेस देखने में बिताई।
Look at बहुत कॉमन phrasal verb है और हम अक्सर यूज करते हैं इसका। मीनिंग होता है to think about a subject carefully so that you can make a decision about it. विचार करना, किसी सब्जेक्ट के बारे में ध्यानपूर्वक सोचना कि हम अपना डिसीजन, निर्णय बना सकें। Example, management is looking at ways of cutting cost. प्रबंधन, मैनेजमेंट, प्रबंधन लागत में कटौती के तरीकों पर विचार कर रहा है। तो एक सब्जेक्ट पर सोच विचार कर रहा है। Look at the subject. Look at का एक और मीनिंग होता है जो है read in order to give an opinion, किसी चीज़ को पढ़ना, देखना। Hindi में देखना ही हुआ ध्यानपूर्वक। For example, have you got time to look at my business plan? क्या आपको मेरी व्यवसाय योजना पर गौर करने का या देखने का समय मिला है आपको? सो, किसी चीज़ को पढ़ना ताकि हम उस पर अपना विचार व्यक्त कर सकें। Look, look at का जो थर्ड मीनिंग है वो है pay attention to something you see. जो आप देख रहे हैं उसे अच्छी तरह से देखें। मीनिंग लगभग सबका एक ही हुआ, ध्यानपूर्वक देखना, परीक्षण करना, थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस है। जैसे यहाँ पर किसी चीज़ को ध्यानपूर्वक देखना। एग्जाम्पल देखिए, look at this picture of my father when he was young. मेरे पिता की यह तस्वीर अच्छी तरह से देखिए, ध्यानपूर्वक देखिए जब वह छोटे थे। मूव करते हैं नेक्स्ट phrasal verb की तरफ जो रिलेटेड है लुक से, वो है लुक अहेड। अब जैसे मैंने पहले भी बताया, लुक अहेड, आगे देखना, भविष्य में क्या होगा उसके बारे में सोचना, उसके बारे में विचार करना। To think about what will happen in the future. We are trying to look ahead and see what our options are. हम आगे देखने की कोशिश कर रहे हैं, भविष्य के बारे में सोचने की कोशिश कर रहे हैं और देख रहे हैं कि हमारे पास क्या विकल्प हैं। सो लुक अहेड, आगे देखना भविष्य में। आप ये भी बोल सकते हैं कि I am looking ahead, I am trying to look ahead what I can do. मैं देखने की कोशिश कर रहा हूँ कि मैं क्या कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। Look back, look ahead, आगे देखना, भविष्य में आ, के बारे में सोचना। लुक बैक, भूतकाल के बारे में सोचना, पास्ट के बारे में सोचना। To look again at something to remind, पीछे मुड़कर देखना। When I look back I can see where we went wrong. जब मैं पीछे मुड़कर देखता हूँ तो पाता हूँ कि हमसे कहाँ गलती हुई। मुझे पता चलता है कि मैंने कहाँ पर गलती की। कब पता चलता है? जब मैं पीछे मुड़कर देखता हूँ, अपने पास्ट में जाकर देखता हूँ, पास्ट की बातों को रिमाइंड करता हूँ। सो, उसके लिए लुक बैक।
Look थ्रू, यह है नेक्स्ट phrasal verb जिसका मीनिंग हुआ टू ब्रीफली एग्जामिन, देख लेना, उलटना पलटना या पढ़ लेना, किसी चीज़ को केयरफुली एग्जामिन करना, ब्रीफली, जल्दी से, जल्दी से और अच्छे से पढ़ना, पढ़ो भी पर अच्छे से, जल्दी से। He looked through the pages of the book to understand the words. शब्दों को समझने के लिए उसने किताब के पन्ने पलटे, उन्हें एग्जामिन किया, जल्दी से पलटे, पढ़ लिए। Look down on, look down on ये नेक्स्ट phrasal verb है जिसका मीनिंग हुआ to treat someone as unworthy, किसी को तुच्छ समझना, किसी पर्सन को या किसी चीज को। Example, everyone looks down on her because she is not educated. सब उसे तुच्छ समझते हैं क्योंकि वह पढ़ी लिखी नहीं है। तो ऐसा होता है ना कि कभी-कभी आप, अ, के ऑफिस में या आपके कॉलेज में कोई ऐसा पर्सन होता है, ऐसा स्टूडेंट होता है जो काम से आता है और आपको लगता है अरे उसके में तो मैनर्स ही नहीं है, पर एक्चुअली ऐसा होता नहीं है, पर आप उन्हें लुक डाउन ऑन करते हैं, राइट, उन्हें तुच्छ समझते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, आप भी मत कीजिएगा। मूव करते हैं नेक्स्ट phrasal verb की तरफ। Look फॉर, look फॉर का एक मीनिंग होता है एक्सपेक्टिंग समथिंग, किसी चीज़ की उम्मीद करना। Example देखिए, he told his son that he will look for some improvement in his result. उसने अपने बेटे से कहा कि वह उसके परिणामों में कुछ सुधार होने की उम्मीद करेंगे। सो, उम्मीद करना, उसके लिए आप लुक फॉर phrasal verb का भी यूज कर सकते हैं। लुक फॉर समवन और समथिंग, इसका मीनिंग हुआ ट्राई टू फाइंड समथिंग, किसी चीज़ को ढूंढना, किसी पर्सन को ढूंढना। Are you looking for a good English learning videos? क्या आप कोई अच्छे English लर्निंग videos को ढूंढ रहे हैं? यहाँ पे मैंने example दिया है, Hina went shopping to look for a pair of shoes. Hina जूतों की एक जोड़ी को की तलाश में ढूँढने के लिए खरीदारी करने गई है, गई थी। सो लुक फॉर ढूंढना, किसी चीज़ को, किसी व्यक्ति को ढूंढना। Look up, look up का मीनिंग होता है टू सर्च फॉर समथिंग और समवन, कुछ या किसी को खोजना। मीनिंग लुक फॉर और look up का लगभग सेम ही हुआ। Example, I am looking up for Mister Mehra in the office. मैं ऑफिस में मिस्टर मेहरा को खोज रहा हूँ। सो look up का भी यूज कर सकते हैं, लुक फॉर का भी यूज कर सकते हैं यहाँ पर आप। Look up का एक और मीनिंग हुआ इम्प्रूव या टू बिकम बेटर, सुधरना। यहाँ पर सुधारना नहीं है, सुधरना है। I hope things will start to look up in the new year. मुझे उम्मीद है कि नए साल में चीज़ें सुधरने लगेंगी, अच्छी होने लगेंगी, बेटर होंगी।
Look up to, अब ये look up to है, look up नहीं है, look up to. Look up to का मीनिंग हुआ रिस्पेक्ट और एडमायर, आदर करना। He was a great teacher, the students looked up to him. वह एक महान शिक्षक थे, विद्यार्थी उनका आदर करते थे, right. सो look up to ऐसा कोई महान व्यक्ति जिसे आप आदर से देखते हैं, जिसे आप फॉलो करना चाहते हैं, तो उनके लिए आप look up to का यूज़ करेंगे। Look out, to become careful of the danger, खतरे से सावधान रहना। हम लोग बोलते हैं ना look out, there are some broken glass pieces on the floor, ध्यान से फर्श पर कुछ टूटे हुए कांच के टुकड़े पड़े हैं। तो look आउट एक साव, आप किसी को चेतावनी देते हैं, सावधान करते हैं। Look out, the car is coming, देखो सावधान हो, कार आ रही है। सो look आउट, खतरे से सावधान रहना। नेक्स्ट है look into. Look into का मीनिंग हुआ investigating about something and finding more information related to it. किसी चीज़ की का इन्वेस्टिगेशन करना, जांच पड़ताल करना और उसके बारे में ज़्यादा पता करना, मोर इन्फॉर्मेशन उसके बारे में गैदर करना, पता लगाना या गौर करना जिसे हम हिंदी में कहते हैं। I will look into the matter and call you back. मैं इस मामले का पता लगाऊंगा, लगाऊंगी और आपको कॉल करूंगी। तो पहले मैं इन्वेस्टिगेट करूंगी और उसके बाद और इन्फॉर्मेशन प्राप्त करूंगी कि क्या सही है क्या नहीं है। सो look into किसी चीज़ की का पता लगाना, गौर करना। नेक्स्ट है look upon समथिंग या समवन। Look up और look upon ऑलमोस्ट सेम ही है। To consider और think of someone और something in a stated way, देखना, विचार करना। जो आपको बताया गया उसी लाइन पर आप किसी के बारे में सोचते हैं या विचार करते देखते हैं। I look upon this country as my home now. मैं अब इस देश को अपने घर के रूप में देखता हूँ, कंसीडर करता हूँ। So look upon something to consider और थिंक ऑफ समवन और समथिंग। और आज का जो लास्ट phrasal verb है जो कि रिलेटेड है look से, वो है look forward to something. Look forward to feel pleased and excited about something that is going to happen. खुशी से किसी चीज़ की प्रतीक्षा करना, किसी व्यक्ति की किसी चीज़ की प्रतीक्षा करना। For example, I am look I am really looking forward to my vacation. मैं वास्तव में अपनी छुट्टियों की प्रतीक्षा कर रहा हूँ, खुशी से प्रतीक्षा कर रहा हूँ। So look forward most of time, या आप बोले हमेशा किसी अच्छी चीज़ की प्रतीक्षा करने के लिए करते हैं, खुशी से किसी चीज़ की प्रतीक्षा करने के लिए यूज़ करते हैं। कोई चीज़ भी हो सकता है, कोई पर्सन भी हो सकता है। तो ये थे आज के कुछ ऐसे phrasal verb जो कि रिलेटेड थे लुक से। और और इन सभी का अगर आप ध्यान दें तो हमने इन सभी का यूज़ कहीं ना कहीं अपनी डे टू डे लाइफ में किया है। अब कमेंट सेक्शन में मुझे look upon और लुक थ्रू से सेंटेंसेस बनाकर ज़रूर बताइए। साथ में वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें जो मैंने आपको क्वेश्चन पूछा है। वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि तभी आपको हमारे बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, क्योंकि तभी आपको हमारे अपकमिंग videos के नोटिफिकेशन इमीडिएटली मिलेंगे। मैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए वर्ड के साथ आऊँगी, उसके phrasal verbs बताऊंगी। टिल then आप इन सभी को यूज़ कीजिए अपने डे टू डे लाइफ में। Have a nice day, bye bye.